Hi, welcome back to this channel. आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को बदलते मौसम में बच्चों का ध्यान कैसे रखा जाए, क्योंकि जब मौसम बदलने लगता है ना तो बच्चों को सबसे पहले सर्दी, जुकाम, बुखार ये सब होने लगता है। जैसे अब बीच में हुआ कि गर्मी होने लग गई थी, लेकिन पिछले दो तीन दिनों से जैसे बारिश हो गई तो मौसम थोड़ा ठंडा हो गया और अब फिर से गर्मी बढ़ने लगी है। तो ये जो अचानक से जो मौसम में जो बदलाव आया है, इससे सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट होता है वो बच्चों पर ही होता है। तो उसी के बारे में हम बात करेंगे कि बदलते मौसम में बच्चों का ध्यान कैसे रखें और आप उनके खाने में ऐसी क्या चीज़ें ऐड कर सकते हो या आपको करनी चाहिए जिससे बच्चों की इम्यूनिटी अच्छी बनी रहे और वो ये जो सीज़न चेंज होता है, जो भी वायरल इन्फेक्शन जो भी फैला है उससे दूर रहें। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना, share करना और इस चैनल को subscribe ज़रूर करना। इस वीडियो में हम पहले बात करेंगे कि आपको ऐसी क्या कुछ प्रिकॉशंस लेनी है और उसके बाद हम बात करेंगे कि बच्चों को आपको खाने में कैसी क्या क्या चीज़ें देनी चाहिए। तो सबसे पहले इसमें आता है कि जैसे जैसे मौसम अचानक से बदला है तो पहले था कि लोगों ने जैसे हम सब ने एसी चलाना शुरू कर दिया था क्योंकि गर्मी बढ़ गई थी। तो आपको ये करना है कि जैसे मौसम बाहर ठंडा हो रहा है तो एसी का टेम्परेचर आप जैसे जो डॉक्टर जो कहते हैं, जो पीडियाट्रिशियन जो रिकमेंड करते हैं कि एसी का टेम्परेचर ट्वेंटी सेवन रहना चाहिए। उसमें बच्चा जैसे बच्चे वैसे ओढ़ते नहीं हैं रात में, तो बच्चा अगर आराम से बिना ओढ़े भी सो रहा है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो मैं करती हूँ ये कि अगर हम एसी ऑन कर रहे हैं, एसी यूज़ कर रहे हैं तो बच्चों को फुल स्लीव्स मतलब पहना के सुलाती हूँ और साथ में नीचे बनियान भी पहनाती हूँ। तो इससे होता है कि तो डबल लेयर हो जाता है और साथ में फुल स्लीव्स रहता है तो बच्चा रात में ये टेंशन नहीं रहती है कि उसने ओढ़ा या नहीं ओढ़ा या उसको ठंडा लग रहा है। तो इसलिए बच्चों को जब भी अगर आप एसी में सुला रहे हो तो टेम्परेचर उसका ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन ही रहे, उससे ज़्यादा नीचे ना जाए। साथ ही जो कपड़े जो उसको पहना रहे हैं वो फुल स्लीव्स आप कपड़े पहनाओ, क्योंकि बच्चे ओढ़ते नहीं हैं तो आपको भी टेंशन नहीं रहेगी और बच्चे को भी ठंडा नहीं लगता है। और दूसरा, जब एसी जब बंद कर रहे हो आप, जब रूम से बाहर आ रहे हो तो एसी बंद करके थोड़ी देर बाद उसको कमरे से बाहर निकालो। ऐसा नहीं करो कि एसी चल रहा है और साथ ही सीधे बच्चे को आपने बाहर निकाल दिया या सीधा बालकनी में बच्चा चला गया है, क्योंकि धूप बहुत तेज़ होती है बाहर और कमरे के बाहर भी थोड़ा गर्म रहता है, तो वो जो सडन टेम्परेचर चेंज होता है तो वो जो छोटे बच्चे होते हैं उसको एडजस्ट नहीं कर पाते हैं इतनी जल्दी, इसलिए बच्चों की नाक बंद हो जाती है, नाक बहने लगती है, थोड़ा बहुत बुखार हो सकता है। और दूसरा, एसी से तुरंत ले जा कर के बच्चों को नहलाओ नहीं और नहलाने के बाद तुरंत एसी में मत लेकर आओ बच्चों को। तो ये सब कुछ आपको प्रिकॉशंस लेनी है। और जैसे बीच में तुरंत जैसे मौसम चेंज हो गया है, बारिश होने लगी है, तो एसी तो बंद हो गए हैं क्योंकि बच्चों के साथ वैसे भी हमें बंद करना पड़ता है। लेकिन अभी दो दिन पहले तक इतना ठंडा हो रहा था कि फ़ैन में भी थोड़ा ठंडा लग रहा था, तो उसमें भी बच्चों को आप फुल स्लीव्स पहना के रखो। और अब बात करते हैं कि आपको खाने में बच्चों के ऐसे क्या-क्या चीज़ें ऐड करनी चाहिए या ऐड करनी है कि बच्चों की जो इम्यूनिटी है वो अच्छी बनी रहे और जो बदलते मौसम में बच्चे जल्दी जल्दी बीमार ना पड़ें।
क्योंकि अब बाहर जो माहौल है ना कि जो कोविड है वो इतना ज़्यादा फैला हुआ, इतना बुरा हाल हो रहा है कि अगर घर में बच्चों को तो छोड़ो, घर में किसी को भी अगर हल्की सी खांसी भी होती है ना इस मौसम में, तो सबसे पहले यही टेंशन होती है कि अरे यार कोरोना तो नहीं है। तो इसलिए बच्चों को इन सबसे दूर रखो और उनकी डाइट में ये सब चीज़ें आप ऐड करो। तो सबसे पहले तो बच्चों की डाइट में आप ड्राई फ्रूट ज़रूर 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 इनको, इनको बच्चों को देना शुरू करो। ड्राई फ्रूट से बच्चे की इम्यूनिटी अच्छी बनी रहती है। ड्राई फ्रूट आप बच्चों को अगर ऐसे बच्चे नहीं खाते हैं, पसंद नहीं करते हैं खाना, तो आप रोस्टेड वाले दे सकते हो या आप ड्राई फ्रूट पाउडर बना के बच्चों के लिए रखो। इसकी भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। पाउडर आप बच्चों को दूध में डाल के दे सकते हो, दही में डाल के दे सकते हो, या बच्चों के लिए अगर आप कोई खीर बना रहे हो, हलवा बना रहे हो, उसमें डाल के दे सकते हो। या जैसे कुछ पेरेंट्स को लगता है कि नहीं अब गर्मी बढ़ गई है तो ड्राई फ्रूट हम बच्चों को ऐसे नहीं देना चाहते हैं, तो आप बच्चों को भिगा करके ड्राई फ्रूट खिलाओ। रात में भिगो दो बच्चों को, जो भी आप बादाम और अखरोट तो बच्चों को ज़रूर खिलाओ। दोनों चीज़ें आप रात में भिगो के रख दो और सुबह उसको दूध में आप ग्रेट करके या पत्थर पे किसी पे भी घिस करके बच्चों को दे सकते हो। बच्चा अगर कोई फ्रूट खा रहा है स्नैक में तो उसके ऊपर ही आप ग्रेट करके दे सकते हो, उसके ऊपर डाल सकते हो, अखरोट डाल सकते हो, बादाम ग्रेट करके डाल सकते हो। तो बस किसी भी तरह से, क्योंकि ये तो सिर्फ मदर्स को ही पता होता है कि बच्चों को कैसे खिलाना है, तो बस आप किसी भी तरह से बच्चों को ड्राई फ्रूट आप ज़रूर खिलाओ। बादाम और अखरोट ये दोनों तो आप ज़रूर खिलाओ। और नेक्स्ट कि बच्चों को गार्लिक और जिंजर, लहसुन और अदरक, ये दोनों चीज़ें बच्चों के खाने में ज़रूर डालो। लहसुन हम सात महीने के बाद से बच्चों को दे सकते हैं। लहसुन, प्याज, अदरक ये सब आप बच्चों को ज़रूर दो। इनसे बच्चों की जो इम्यूनिटी है वो बनी रहती है, डाइजेशन भी ठीक रहता है। अदरक जैसे बच्चों को अगर थोड़ी खांसी हो रही है या गले में थोड़ी सी भी खराश लग रही है तो आप अदरक और शहद का रस बच्चे को दे सकते हो। तो शहद एक साल से पहले बच्चों को नहीं दिया जाता है। शहद और अदरक का रस ये जो रेमेडी है वो एक साल से बड़े बच्चों के लिए है। छोटे बच्चों को, एक साल से छोटे बच्चों को आप खाने में दे सकते हो उनके, क्योंकि एक साल तक वैसे भी बच्चा जो है थोड़ा मैश किया हुआ ही खाना खाता है, तो आप अदरक और लहसुन उसके खाने में डाल सकते हो आप। तो ये बच्चों को आप ज़रूर दो। और बच्चों को जायफल भी आप ज़रूर दो खाने में, ये भी बच्चों की इम्यूनिटी पे बहुत अच्छा काम करता है। जायफल आप चाहो तो ऐसे ही घिस के दे सकते हो पानी के साथ, लेकिन पानी उबला हुआ होना चाहिए। या आप बच्चों के लिए अगर कुछ बना रहे हो, रायता बना रहे हो, पराठा बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, दाल दे रहे हो, उसमें आप थोड़ा सा ग्रेट करके दे सकते हो बच्चों को। और इसके साथ बच्चे के खाने में थोड़ी सी काली मिर्च भी आप ज़रूर ऐड करो। जो काली मिर्च पाउडर जो आता है वो भी बच्चों के पराठे में, चीला बना रहे हो, दाल बना रहे हो, कुछ भी जो भी बच्चों का खाना है उसमें थोड़ी सी काली मिर्च डाल के बच्चों को ज़रूर दो। और बच्चों को कोई भी दिन में एक आप सीजनल फ्रूट जो भी आप देना चाहते हो वो आप ज़रूर दो। और फ्रूट्स के साथ साथ बच्चों को हरी सब्जियां ज़रूर खिलाओ। जो बच्चे हैं, जैसे एक साल तक का बच्चा होता है ना, उनको तो हम बड़े आराम से जो हमारा मन करता है वो खिला देते हैं। और इतना छोटा बच्चा और उसको नया नया टेस्ट मिलता जाता है तो वो खाता भी रहता है। लेकिन जैसे बच्चा डेढ़ दो साल का होता है ना, या एक साल से ऊपर जैसे बच्चा होता है, उसको थोड़ा भी समझ आने लगती है बच्चों को तो बच्चों के नखरे बढ़ जाते हैं कि ये नहीं खाना है, वो नहीं खाना है। तो ट्राई करो कि अगर बच्चा दलिया, खिचड़ी, दाल जो भी कुछ खा रहा है उसमें हरी सब्जियाँ आप ज़रूर ऐड करो, चाहे भले ही घर में कोई एक सब्जी हो वो ज़रूर ऐड करो। नहीं तो आप उनको पराठा बना के दे सकते हो, मटर का पराठा बना के दे सकते हो, पालक का, मेथी का, इन सब का पराठा बना के दे सकते हो, गोभी का पराठा दे सकते हो। ब्रोकली बच्चों की डाइट में ब्रोकली और बीन्स ये दोनों चीज़ें आप ज़रूर डालो। ये इनका भी आप पराठा बना के दे सकते हो बच्चों को। या अगर बच्चों को ऐसे ही पास्ता खाना पसंद है या मैगी जो आटा नूडल्स आते हैं वो पसंद है तो उसमें आप डाल के दे सकते हो। इसी के साथ ही बच्चों को अंडा आप ज़रूर शुरू करो देना। अब गर्मी जैसे बढ़ गई है तो कुछ पेरेंट्स को लगता है कि अंडा गर्म करता है, हम रोज़ नहीं देना चाहते हैं, तो आप ऑल्टरनेट डेज़ पे हफ्ते में दो बार, हफ्ते में तीन बार, जितना भी आपका मन करता है अंडा उनको ज़रूर दो। तो ये सब चीज़ें से होता है कि बच्चे की अगर सेहत सही बनी रहती है, उसकी इम्यूनिटी अच्छी बनी रहती है, बच्चा जल्दी से बीमार नहीं पड़ता है और अगर जल्दी बीमार पड़ता भी है तो वो जल्दी रिकवर हो जाता है। बच्चों की डाइट में विटामिन सी और विटामिन डी ये आप ज़रूर दो। विटामिन डी आप थोड़ी देर बच्चों को बाहर सुबह वाली जो धूप होती है दस से पंद्रह मिनट आप उसमें बिठा सकते हो, क्योंकि उसके बाद तो वैसे भी धूप तेज़ हो जाती है, बच्चे को खुद जाना पसंद नहीं करते हैं। तो आ, क्योंकि हम बाहर इस टाइम पे बाहर कहीं पार्क वगैरह में नहीं ले जा सकते हैं बच्चों को, तो अब घर में ही, घर की छत पे या बालकनी में जहाँ भी सुबह हल्की वो धूप आती है वहाँ बच्चों को दस से पंद्रह मिनट आप ज़रूर बिठाओ। और बच्चों की डाइट में भी जैसे दूध, दही, पनीर, ये सब चीज़ें आप ज़रूर इंक्लूड करो। बच्चों को दही तो आप ज़रूर दो, क्योंकि जैसे अब गर्मी बढ़ गई है तो वो ठंडा भी रहता है और बच्चों का पेट भी उससे सही रहता है। और उसके साथ विटामिन सी बच्चों को ज़रूर दो, जैसे नींबू आप दे सकते हो बच्चों को सलाद के ऊपर डाल के या कैसे भी बच्चों को दे सकते हो, नींबू और पानी बना के दे सकते हो। वैसे बच्चे नहीं पीते हैं तो नींबू और शहद का घोल बना के आप दे सकते हो, और या पपाया दे सकते हो, पपीता दे सकते हो। तो ये सब चीज़ें बच्चों की डाइट में आप ज़रूर दो। साथ में थोड़ी थोड़ी देर में ना बच्चों के हाथ ज़रूर धुलाते रहो, क्योंकि बच्चे नीचे बैठ के खेलते रहते हैं तो वही हाथ बार बार मुंह में डालते हैं। तो बच्चों की एक तो ये हैबिट आप डालो कि खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद ज़रूर हाथ धोने हैं। ये जैसे छोटा बच्चा है तो उसके आप थोड़ी थोड़ी देर में बार बार हाथ धुलाते रहो। लेकिन इस टाइम पे ना जैसे सैनिटाइज़र बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा है, तो बच्चों को बार बार हाथ सैनिटाइज़ मत कराओ आप, क्योंकि बच्चे बार बार हाथ मुंह में डालते हैं, आंखों पे लगाते हैं, तो ये बच्चों के लिए सेफ़ नहीं है। सैनिटाइज़र यूज़ करने से अच्छा है कि आप थोड़ी थोड़ी देर में बार बार बच्चों के हाथ धुलाते रहो। या जैसे अगर आप कहीं बाहर हो, अगर आप हाथ नहीं धुला पा रहे हो तो सैनिटाइज़ करने के बाद बच्चों की जो वेट वाइप्स होती हैं उससे हाथ आप ज़रूर साफ़ कर दो बच्चों के, क्योंकि बच्चा मुंह में हाथ डालेगा, आंखों में हाथ लगा देता है, तो सैनिटाइज़र से उसको कुछ नुकसान ना हो। और बच्चों के जो टॉयज़ हैं, जो भी खिलौने हैं बच्चों के, वो आप दो चार दिन में एक बार ज़रूर उनको वॉश करो, एक बार उनको ज़रूर साफ़ करो, क्योंकि बच्चे बार बार वही चीज़ें मुंह में डालते हैं। तो जैसे सीज़न भी बदल रहा है और बाहर भी ये जो कोविड जो फैला हुआ है तो जो थोड़ा सा भी अगर इन्फेक्शन होता है ना तो डर लगने लगता है और बच्चों की इम्यूनिटी भी डाउन होती है। तो इसलिए इन सब बातों का ध्यान रखो कि बच्चों को ये सब जो सीजनल बीमारियां हैं ये सब ना हो। और एक और ज़रूरी बात कि आप बच्चों के लिए कोई मल्टी विटामिन सिरप आप दे सकते हो बच्चों को, जिसमें जिंक हो, जिंक प्लस विटामिन सिरप दे सकते हो। ये मैं अपने बेटे को भी दे रही हूँ। जिंकोविट नाम से एक आता है सिरप मल्टीविटामिन, लेकिन ये आपको अपने पीडियाट्रिशियन से पूछ कर ही बच्चे को देना है, क्योंकि बच्चे की एज के अकॉर्डिंग इसकी जो डोज है वो अलग अलग होती हैं। तो इसीलिए अपने डॉक्टर से आप कोई रिकमेंड करवा सकते हो कि आप मल्टीविटामिन सिरप को देना चाहते हो बच्चों को, तो जिंकोविट जो मैंने बताया है ये आप दे सकते हो, बट अपने डॉक्टर से पूछ के। और अगर आपको लग रहा है कि बच्चा रात में अगर एसी में सो रहा है और उसका नाक आपको बंद लग रहा है कि नाक बंद हो रहा है, तब आप जो नेजोक्लियर ड्रॉप्स आती हैं वो आप सोने से पहले बच्चों की नाक में डाल सकते हो। उससे बच्चे का जो बंद हो जाता है नाक वो क्लियर हो जाता है। या आप सोने से पहले बच्चों के तलवों पे या चेस्ट पे और गले पे अगर आपको लग रहा है हल्का बहुत उसको थोड़ी सी खांसी हो रही है, या बच्चा जैसे खुद बता देता है दो तीन साल का बच्चा कि उसके गले में पेन हो रहा है, तब आप रात को सोने से पहले सरसों के तेल से तलवों पे और गले पे या गाय के देसी घी से आप हल्की हल्की मसाज कर सकते हो। ये सब प्रिकॉशनरी हैं कि बच्चे को बीमार पड़ने से पहले जो जो हम चीज़ें कर सकते हैं, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा जो इस टाइम जो डर फैला हुआ है वो यही है कि अब जो न्यू स्ट्रेन जो आया है उस कहा जाता है कि बच्चों के लिए ज़्यादा असर कर रहा है, बट जो पिछले साल था उसमें भी बहुत बच्चों को भी हो रहा था। तो इन सब बातों को ध्यान में देने की बजाय या डरने की बजाय बच्चों की इम्यूनिटी पे वर्क करना स्टार्ट कीजिए। सो होप ये वीडियो आप सबको पसंद आया है तो इसे लाइक करना है, share करना है और इस चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching IndianMomsNest.